नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel the speed ANURAG SIR में एक बार फिर से स्वागत है। और हम लोगों की जो सी C.TET 2020 की सीरीज चल रही है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, इसमें हमने जो है महत्वपूर्ण प्रश्नों के सीरीज लिए हुए हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, वही सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे। जैसा कि हमने पहले नोटिफिकेशन आपको इसका दे दिया है और इसकी सॉल्विंग, इसको जो है पीडीएफ आपको दिया था और इसकी सॉल्विंग आज करवाना है, तो इसकी सॉल्विंग चलिए हम करवाते हैं। अपना सारा क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे समवयस्क समूह में सक्रियता हो जाते हैं, मतलब कि किस अवस्था में बच्चे जो होते हैं वो अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं। तो इसमें चार ऑप्शन है, पहला किशोरावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, प्रौढ़ावस्था और बाल्यावस्था। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर चार, बाल्यावस्था। अर्थात बाल्यावस्था में जो बच्चे होते हैं वो समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि मानव विकास को निम्न क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है। तो मानव विकास को किस किस क्षेत्र में विभाजित किया गया है? पहला ऑप्शन है शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक। दूसरा ऑप्शन है शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक, सामाजिक। तीसरा है संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक और सामाजिक, मनोवैज्ञानिक। और अगला चौथा है मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है हमारा ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार इसका सही है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि किशोर का अनुभव कर सकते हैं, किशोर का अनुभव कर सकते हैं, किशोर डॉट डॉट का अनुभव कर सकते हैं। तो जो किशोर होते हैं वो हमारे, अब इसमें देखिए बचपन में किए गए अपराधों के प्रति डर, दूसरा आत्मसिद्धि के भाव, तीसरा जीवन के बारे में परितृप्त और चौथा दुश्चिंता और स्वयं से सरोकार। तो जो किशोर होते हैं वो दुश्चिंता और स्वयं से सरोकार का अनुभव कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भाषा विकास में सहयोग करने को कौन सा तरीका गलत है? जो भाषा विकास है इसमें सहयोग करने का कौन सा तरीका गलत है? पहला, बच्चे को बिना रोके टोके प्रकरण पर बात करना। दूसरा, उसकी अपनी भाषा के प्रयोग को अमान्य करना। तीसरा, उसके प्रयोग का समर्थन करना। चौथा, भाषा के प्रयोग के अवसर उपलब्ध कराना। तो इसका जो सहयोग करने का कौन सा तरीका गलत है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो, कि बच्चे को बिना रोके टोके, मतलब कि उसकी अपनी भाषा को अमान्य नहीं किया जाता है। अगला है मानव विकास है, तो मानव विकास क्या है? देखिए हमने जो है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की जो एक सीरीज चलाई थी जिसमें आपको हमने इसका पहला वो डिस्कस किया था पूरा विस्तार में चैप्टर वाइज, उसको आप एक बार ज़रूर देख लीजिए। भले ही वो बीएड सेकेंड सेमेस्टर का है लेकिन उसके मैक्सिमम पार्ट आपको इसमें मिल जाएंगे। तो मानव विकास जो होता है वो मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होता है, इसलिए जो ऑप्शन नंबर चार है वो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी कौन प्रारंभिक बाल्यावस्था अवधि के दौरान उन भूमिकाओं एवं व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जो एक समूह में स्वीकार्य है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा माता पिता एवं भाई बहन। यही हैं जो कि बाल्यावस्था अवधि के दौरान उनकी भूमिका एवं व्यवहार के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। कौन कौन? माता पिता एवं भाई बहन। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा आयु समूह परिवर्ती बाल्यावस्था श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो देखिए बाल्यावस्था की बात की जाए तो बाल्यावस्था हमारी छः वर्ष से लेकर के ग्यारह वर्ष की होती है। वहीं आगे देखिए कोई भी नाराज हो सकता है, यह आसान है, परंतु एक सही व्यक्ति के ऊपर सही मात्रा में सही समय पर सही उद्देश्य के लिए सही तरीके से नाराज होना आसान नहीं है, यह संबंधित है। तो देखिए हमने जो बीएड का जो है सेकेंड सेमेस्टर की जो सीरीज चलाई थी बाल्यावस्था की, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की, उसमें हमने बताया था कि जो हमारा नाराज होने का गुण है, क्रोधित होने का गुण है, गुस्सा होने का गुण है, ये सब हमारा संवेग संवेगात्मक विकास से संबंधित है। तो इसका जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। वहीं अगला है शैशव काल की अवधि क्या है? तो देखिए शैशव काल की जो अवधि है हमारी उसे क्या है, तो जन्म से लेकर के दो वर्ष तक का जो काल होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम शैशव काल कहते हैं। फिर वहीं आगे देखें कि मध्य बाल्यावस्था में भाषा के बजाय डॉट डॉट अधिक है। तो देखिए मध्य बाल्यावस्था में जो भाषा होती है वो अहं केंद्रित होती है, अहं केंद्रित के बजाय सामाजिकृत होती है। तो जो ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर हमारा एक मिनट रुक जाइए, सामाजिकृत के बजाय अहंकृत होती है। ठीक, option number option number A हमारा सही ऑप्शन होगा। अगला देखिए विकास से डॉट डॉट की ओर बढ़ता है। तो विकास किधर से किधर की ओर बढ़ता है? तो जो विकास होता है हमारा, विकास हमारा सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है। अगला क्वेश्चन है कि विकास की गति एक दूसरे से भिन्न होती है, मतलब विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न होती है, किंतु यह एक नमूने का अनुभव करती है। तो देखिए इसका क्या आशय है कि जो विकास होता है हमारा, विकास क्रमबद्ध और व्यवस्थित होता है। तो उसमें लिखा है कि किंतु यह एक क्रमबद्ध और व्यवस्थित नमूने का अनुगमन करती है। अगला क्वेश्चन है कि विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक उचित है? तो विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक उचित है? तो पहला ऑप्शन है विकास जन्म के साथ प्रारंभ होता है और समाप्त होता है, सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है, विकास एकल आयामी है, विकास पृथक होता है। तो इसका जो हमारा सही ऑप्शन होगा कि इसका सही ऑप्शन होगा कि सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही हो जाएगा। वहीं आगे देखें कि भाषा विकास के लिए प्रारंभिक बचपन काल है। तो भाषा विकास के लिए जो प्रारंभिक बचपन काल होता है, बचपन का समय जो होता है वो किस प्रकार का समय होता है, तो वो हमारा अति संवेदनशील समय होता है। वहीं हम आगे देखें, भाषा के विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए भाषा के विकास के लिए जो सबसे संवेदनशील समय होता है वो हमारा प्रारंभिक बचपन का समय होता है। ठीक, उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, लिखा हुआ है निचली कक्षाओं में खेल खेल पद्धति में मूल रूप से आधारित है। जो निचली कक्षा होती है उसमें जो, फिर से देखिए, निचली कक्षाओं में शिक्षण का खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है। तो मूल रूप से किस प्रकार आधारित है? वो विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है। वहीं हम अगला क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबद्ध नहीं है? तो देखिए जो हमारा जो है कौन सा बच्चों के साथ संबंध नहीं है, तो सारी शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना, यही जो है बच्चों के सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबद्ध नहीं है। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा है कि विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? अर्थात विकास जो होता है वो कभी समाप्त नहीं होता है, क्योंकि जो है विकास हमारा जन्म से शुरू हो जाता है और मृत्यु तक चलता रहता है। तो यह जो है हमारा निरंतरता के सिद्धांत से संबंधित है। ठीक, वहीं हम अगला क्वेश्चन देखें कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? तो विकास का सिद्धांत क्या है? विकास सभी प्रक्रियाएं अतः संबंधित नहीं है, गलत है। फिर अगला ऑप्शन है सभी विकास की दर समान नहीं होती, सही है कि सभी जो है विकास का विकास की दर जो है सभी व्यक्तियों में समान नहीं होती है, क्योंकि जो है अगर दो जुड़वा बच्चे हैं तो उन दोनों में विकास जो है समान नहीं होगा। आंशिक पुनर्बलन, तो देखिए अगला क्वेश्चन, आंशिक पुनर्बलन वास्तविक कक्षा में अनुपयुक्त नहीं किया जा सकता, पशुओं को प्रशिक्षित करने में सर्वाधिक कार्य करता है, सतत पुनर्बलन की अपेक्षा अधिक प्रभावित होता है, सतत पुनर्बलन की अपेक्षा कम प्रभावित होता है। तो इसका जो हमारा सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर होगा तीन, कि सतत पुनर्बलन की अपेक्षा अधिक प्रभावी होता है। वहीं हम अगला देखें कि निम्नलिखित में से कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है। तो जो बाल विकास है उसका कौन सा एक सिद्धांत नहीं है? विकास के सभी क्षेत्र महत्वपूर्ण है, सभी विकास परिवर्तन तथा अनुभव की अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं। सभी विकास तथा अधिगम एक समान गति से आगे बढ़ते हैं। सभी विकास का एक क्रम का पालन करते हैं। तो जो इसका हमारा सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन, सभी जो विकास तथा अधिगम हैं ये एक समान गति से आगे बढ़ते हैं। ये हमारा विकास का सिद्धांत नहीं है और बाकी जो तीनों हैं वो हमारे विकास के सिद्धांत हैं। वहीं हम अगला क्वेश्चन देखें तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला, शिक्षक द्वारा प्रश्न पूछना संज्ञानात्मक विकास में बाधक है। दूसरा, विकास और सीखना समाज के सांस्कृतिक संदर्भों से प्रभावित होता है। अगला, विद्यार्थी एक निश्चित तरीके से सीखते हैं। अगला, खेलना संज्ञान और सामाजिक दक्षता के लिए सार्थक है। तो इसमें जो हमारा सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर होगा चार कि खेलना संज्ञान और सामाजिक दक्षता के लिए सार्थक है। वहीं हम अगला देखें कि पूर्व विद्यालय में पूर्व विद्यालय में पहली बार आया बालक मुफ्त रूप से चिल्लाता है। दो वर्ष पश्चात वही बच्चा जब प्रारंभिक विद्यालय में पहली बार जाता है तो अपना तनाव चिल्लाकर व्यक्त करता है, अपितु तो उसके कंधे व गर्दन की तनी पेशियाँ तन जाती हैं। उसके इस व्यवहार व्यवहारिक परिवर्तन का क्या आधार हो सकता है? तो जब बच्चा इस प्रकार देखिए क्या आधार हो सकता है। पहला, विकास क्रमिक प्रकार से होता है, विकास निरंतरीय होता है, अलग-अलग लोगों के में विकास जो होता है वो भिन्न-भिन्न रूप से होता है, विभेद व एकीकरण विकास के लक्षण हैं। तो इसमें जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 27 का जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा कि विभेद व एकीकरण विकास के लक्षण हैं। ठीक, तो वहीं हम अपना जो है आखिरी दो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, लास्ट का दूसरा। तो क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत पर आधारित है? तो देखिए, पहला सक्रिय अनुमूल अनुकूलन, दूसरा पारस्परिक शिक्षण, तीसरा सांस्कृतिक निरपेक्ष संज्ञानात्मक विकास और अगला अंतर्दृष्टिपूर्ण अधिगम। तो जो हमारा इसका सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर दो होगा, पारस्परिक शिक्षण। ये हमारा वाइगोत्स्की का जो सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत है इस पर आधारित है। तो ऑप्शन नंबर दो हमारा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। वहीं आगे देखिए कि एक शिक्षक अपनी कक्षा से कहती है सभी प्रकार के प्रदत्त कार्यों का निर्माण इस प्रकार किया गया कि प्रत्येक विद्यार्थी अधिक प्रभावशाली ढंग से सीख सके, अतः सभी विद्यार्थी बिना किसी अन्य की सहायता से अपना कार्य पूर्ण करें। वह कोहलबर्ग के नैत किस नैतिक विकास के चरण की ओर संकेत दे रही है? तो देखिए ये जो है, जो कोहलबर्ग का सिद्धांत था हमारा, कोहलबर्ग का जो सिद्धांत था उसमें जो है सामाजिक आर्थिक जो औपचारिकता थी हमारी, ठीक, क्या चीज़ थी, औपचारिक चरण, चार कानून और व्यवस्था। ठीक, तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। तो ये सारे क्वेश्चन हम अगला जो आगे का हमारा बचा हुआ क्वेश्चन है ये हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक, तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। इसमें हम C.TET के जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। ठीक, आप देख रहे होंगे कि ये C.TET 2014 में पूछा गया है, फिर वहीं अगला ये भी देखिए C.TET 2014 में पूछा गया। तो जितने भी क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन देख लीजिए, हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही इसमें उठाकर डाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर बनते हैं तो आपको जो है इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। धन्यवाद, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।